Hello everyone, welcome to GK by Gurjit ma'am YouTube channel. So guys, आज की वीडियो में बात करेंगे हम बिहार लोक सेवा आयोग की नई वैकेंसी के बारे में। आज यानी कि 29 मार्च को ये वैकेंसी रिलीज़ हुई है किसकी, बिहार लोक सेवा आयोग की। क्या कुछ वैकेंसी में है, क्या एज है, क्या क्वालिफिकेशन है, सो क्या सैलरी रहेगी इसमें, सो आज ये सब हम इसमें डिस्कस करते हैं वीडियो में। सो कोशिश कीजिएगा कि वीडियो को एंड तक देखें क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ पर नोटिस की बात है। सो बात करते हैं भारतीय संविधान के अंतर्गत राज्य सरकार द्वारा बिहार लोक सेवा आयोग को सौंपे गए दायित्वों के फलस्वरूप आयोग की परीक्षाओं के संचालन एवं चयन प्रक्रिया पूर्ण करने से संबंधित बढ़े हुए कार्य के ससमय निष्पादन हेतु कार्यहित एवं लोक लोकहित में आयोग कार्यालय में सहायक स्वीकृत एवं रिक्त पदों के विरुद्ध जो दैनिक मानदेय। अब ये जो वैकेंसी निकाली गई है स्पेशली किसके लिए निकाली गई है, जो बिहार लोक सेवा आयोग यानी कि बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन जितने भी एग्ज़ाम लेता है उनसे रिलेटेड जो भी काम होगा वो क्या कौन करेंगे, इस वैकेंसी के अंडर जो भी ऑफिसर लगाए जाएंगे तो इस वैकेंसी के अंडर वो सारे काम होंगे। सो, इसमें जो रहेगा दैनिक मानदेय यानी कि जो वर्किंग डेज़ हैं, वर्किंग डेज़ में 500 जो रहेगा, इसमें जो दैनिक मानदेय यानी कि जो वर्किंग डेज़ है उसमें 500 पर डे एवं सवारी भत्ता यानी कि हंड्रेड रुपीज़ रहेगा जो व्हीकल के लिए जो भी आप लेके आओगे, और टोटल क्या रहेगा इसमें सिक्स हंड्रेड रुपीज़ आपको पर प्रति कार्य दिवस दिवस यानी कि वर्किंग डे के लिए भुगतान की शर्त पर कार्य के निमित्त बिहार लोक सेवा आयोग के कार्यालय पटना तथा बिहार सचिवालय एवं संलग्न कार्यालय से सेवानिवृत्त प्रशाखा पदाधिकारियों एवं सहायकों से विहित पर, प्रपत्र निवेदन आमंत्रित किए जाएंगे। अब ये वैकेंसी किसके लिए है स्पेशली, यानी कि जो रिटायर्ड ऑफिसर है, जितने भी रिटायर्ड ऑफिसर है उसके लिए वैकेंसी जो है वो स्पेशल निकाली गई है। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं मानदेय पारिश्रमिक राशि पर नियोजन हेतु शर्तें क्या रहेगी। जो एज लिमिट रहेगी वो 65 ईयर से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, यानी कि स्पेशली यहाँ पे बिल्कुल मेंशन ही है कि ये जो भर्ती रहेगी वो किसके लिए रहेगी, जो रिटायर्ड ऑफिसर्स हैं उसी के लिए भर्ती है। मतलब कि नए कैंडिडेट इसमें होंगे या नहीं, बात करते हैं उसके बारे में भी। भुगतान की बात करें पारिश्रमिक कितना रहेगा 500, सवारी भत्ता 100 यानी कि टोटल जो पर वर्किंग डे में मिलेंगे आपको 600 रहेंगे। यह कार्य परीक्षा से संबंधित कार्य एवं आवश्यक शर्तें देख लेते हैं क्या कुछ इसमें आगे। शर्त सेवा काल का कोई आरोप लंबित नहीं हो अथवा विभागीय कार्यवाही लंबित न हो और किसी प्रकार का फौजदारी मुकदमा लंबित न हो, यानी कि इसमें आगे बात कर लेते हैं चयन प्रोसेस की, क्या कुछ इसमें रहेगा प्रोसेस। आयोग के सचिव की अध्यक्षता में गठित एक चयन समिति द्वारा साक्षात्कार यानी कि इंटरव्यू के माध्यम से आपकी क्या देखी जाएगी, आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन एंड उसके बाद है experience क्या रहेगा, स्वास्थ्य आदि के आधार पर चयन पर कितनी हंड्रेड एक सौ उम्मीदवारों की एक पैनल सूची तैयार की जाएगी। अब ये वैकेंसी कितनी है, हंड्रेड।
हंड्रेड वैकेंसीज रहेंगी और उम्मीदवारों की एक पैनल सूची तैयार की जाएगी। उक्त सूची से आयोग के कार्य आवश्यकता अनुसार कार्य पर रखा जाएगा। आगे देख लेते हैं आवेदन पत्र भरने से, भरने हेतु आवश्यक जो भी डायरेक्शंस दी गई है यहाँ पर। आवेदन पत्र निर्धारित प्रपत्र में यानी कि ए फोर आकार, ए फोर आकार के मोटे कागज़ पर सब हस्तलिपि में भरें और आवेदन भरने के लिए इंग्लिश के अंतर्राष्ट्रीय अंकों का ही प्रयोग हो। भरा हुआ आवेदन यानी कि यहाँ पे आप लास्ट डेट भी देख लीजिए, 18 अप्रैल 2022 की संध्या 5 बजे तक। कहाँ पर? सचिव बिहार लोक सेवा आयोग, लोक सेवा आयोग पटना के पद नाम से केवल निर्धारित डाक या फिर स्पीड पोस्ट से आप वहाँ पर क्या करोगे, इसको भेजोगे। लिफाफे के ऊपर दैनिक मानदेय, पारिश्रमिक नियोजन हेतु आवेदन, उस पर अपना पूरा पता अनिवार्य, यानी कि आपका जो एड्रेस है वो इस पर मेंशन होगा। नेक्स्ट है आवेदन पत्र के साथ सेवानिवृत्ति होने वाले विभाग, यानी कि किस डिपार्टमेंट से आप रिटायर्ड हुए हो, कार्यालय का नाम, कौन सा डिपार्टमेंट है, सेवानिवृत्ति रिटायर्ड की यानी कि जो रिटायर्ड आपकी डेट थी कि किस ईयर किस डेट को आप रिटायर हुए हो, सेवानिवृत्ति के पूर्व दस वर्षों के अंतर्गत कोई विभाग यानी कि ऑफिशियल आपके पास कोई कार्रवाई, कोई दंड, कोई फाइन कुछ ऐसा ना लगा हो, इससे संबंधी एक शपथ पत्र संलग्न करना आवश्यक होगा। सो आगे आप इसको देख सकते हो, आप इसको अच्छे से रीड कर सकते हो, ये सब किससे रिलेटेड है, आपको जो वहाँ पर डॉक्यूमेंट भेजने हैं, जो भी प्रोसेस है, ये सब इसमें लिखा है। अब फॉर्म देख लेते हैं कैसे रहेगा। बिहार लोक सेवा आयोग पटना के अब ये फॉर्म है। फॉर्म क्या रहेगा, प्रति कार्य दिवस के पारिश्रमिक यानी कि डेली वेजेस पर होगा। आवेदक का नाम यहाँ पर, और जैसे यहाँ पे क्या रहेगा, पति या फिर पिता का डेट ऑफ बर्थ है, आपकी रिटायर्ड की जो आपकी डेट थी, जो ईयर है, तो ये सब आपने यहाँ पर मेंशन करना है। तो मैं बता देती हूँ, इस भर्ती में कोई भी जो न्यू कैंडिडेट है उसको यहाँ पर मौका नहीं दिया है। तो ये भर्ती जो रहेगी वो किसके लिए रहेगी, रिटायर्ड जो भी ऑफिसर है उनके लिए स्पेशली भर्ती है। और ये क्या काम करेंगे, जो बिहार लोक सेवा आयोग जो भी जितने भी एग्ज़ाम लेता है उससे रिलेटेड जो भी काम होता है वो क्या होगा, वो इस वैकेंसी के तहत होगा, यानी कि इस वैकेंसी में वो सब काम किया जाएगा। सो ये थी आज की भर्ती की डिटेल। आपको कैसी लगी वीडियो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा, और इससे रिलेटेड कोई भी आपको किसी भी तरह का आपका क्वेश्चन एंड क्वेरी हो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो। So thank you, thanks for watching. और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, टाइम टू टाइम आपके पास भर्ती से रिलेटेड या फिर bpsc के एग्ज़ाम से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन आती रहेगी। और bpsc का जो assistant public sanitary waste management officer का एग्ज़ाम है उसके लिए मेरे चैनल पे आपको पेपर वन और पेपर सेकंड के लिए वीडियो मिलती रहेंगी। आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर वीडियो को देख सकते हो, वहाँ से क्वेश्चन आप चेक कर सकते हो और आप जो है अपने एग्ज़ाम की प्रिपरेशन अच्छे से कर सकते हो। Thank you, thanks for watching.